बरेली में नैनीताल रोड स्थित जीआरएम में 2 दिवसीय 24वीं नमो नारायण स्मृति गुलदाउदी प्रदर्शनी का आज समापन हो गया। इस प्रदर्शनी में पीलीभीत, शाहजहांपुर और बरेली की तमाम संस्थाओं ने अपने पुष्प के गमले साझा कर हिस्सा लिया था, जिसमें बरेली से SRMS, KCMT, IVRI, Cantt Board, Gangasheel Bishop School, GRM school Dhora समेत तमाम संस्थानों की प्रविष्टियां प्राप्त हुई थी। इस गुलदाउदी प्रदर्शनी में 43 किस्मों के 1207 गमले प्राप्त हुए। गुलदाउदी के तमाम किस्म के फूलों से सजी प्रदर्शनी को देख लोगों में गजब का उत्साह देखने को मिला। यही वजह है कि लोग फूलों के साथ सेल्फी और फोटो लेते नजर आए। आपको बता दें कि गुलदाउदी प्रदर्शनी के आज दूसरे दिन पहुंचे पूर्व केंद्रीय मंत्री व सांसद संतोष गंगवार, वन मंत्री doctor Arun Kumar Agarwal, Bareilly international university के कुलाधिपति डॉक्टर केशव कुमार अग्रवाल और बीआईयू के उपकुलाधिपति डॉक्टर लता अग्रवाल, कैंट विधायक संजीव अग्रवाल, जिला पंचायत अध्यक्ष रश्मि पटेल समेत तमाम लोगों ने गुलदाउदी प्रदर्शनी का भ्रमण कर अवलोकन किया, जिन्होंने इस आयोजन की जमकर सराहना की। इस दौरान पूर्व केंद्रीय मंत्री व सांसद संतोष गंगवार, वन मंत्री डॉक्टर अरुण कुमार और स्कूल प्रबंधन राजेश जौली ने संयुक्त रूप से प्रदर्शनी की overall champion trophy cantonment board को दी। वहीं इस आयोजन को लेकर नैनीताल रोड स्थित जीआरएम स्कूल के मैनेजर राजेश जौली ने बताया कि गुलदाउदी प्रदर्शनी से बरेली के पुष्प प्रेमियों को बहुत ही लगाव है। यही जगह है कि कोविड काल जैसे समय में भी उन्होंने इस आयोजन के लिए उत्साहित किया। इसके साथ ही उन्होंने संदेश देते हुए कहा कि आज के वातावरण में हर घर में फूलों और वनस्पतियों के गमले रखना बेहद जरूरी है। वहीं बरेली इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी के कुलाधिपति डॉक्टर केशव अग्रवाल और बीआईयू के उपकुलाधिपति डॉक्टर लता अग्रवाल ने इस प्रदर्शनी की जमकर तारीफ की। वहीं गुलदाउदी प्रदर्शनी की जज डॉक्टर नीरू सहानी ने बताया कि यह आयोजन इतना सुंदर है कि उन्हें यह तय करना मुश्किल हो गया था कि वह किस फूल को चुने और किसे छोड़ें।
ये बहुत ही बढ़िया एग्जीबिशन है और हम तो हर साल आते हैं यहाँ पर। और राजेश जॉली जी ने जिस तरीके से इसको ऑर्गेनाइज़ करते हैं, बहुत ही सुंदर एग्जीबिशन है। शहर के सभी लोग आते हैं इसको देखने के लिए। इतने अच्छे अच्छे फूल यहाँ पर फ्लावर्स लोगों ने किए हुए हैं। इतनी पूरे शहर से मेहनत करके लोगों ने अपना जिस तरीके से यहाँ पर शो में पार्टिसिपेट किया है, बहुत ही काबिल तारीफ़ है।
कहने के लिए डॉक्टर साहब ने तो सब कुछ ही कह दिया, but it's a very beautiful exhibition, very well planned, and all the chrysanthemums, one of my favorite flowers.
वास्तव में मैं इनको शुभकामनाएं दूंगा कि लगातार इतने वर्षों से, यानी 24 वर्ष से अधिक हो रहा है, आप ऐसे कार्यक्रम आयोजित कर रहे हैं। और वास्तव में फूलों से लगाव रहना चाहिए, फूलों के प्रति प्रेम रहना चाहिए। और यहाँ पर आने के बाद समझ में आता है कि हमारे बरेली वासी फूलों के प्रति कितनी रुचि रखते हैं। हमारी बहुत बहुत शुभकामनाएं कि वास्तव में जिस प्रकार से इनका विद्यालय चल रहा है, उस प्रकार से जो भी कार्यक्रम ये करते हैं, अच्छे कार्यक्रम करते हैं। तो मैं इतना ही कह सकता हूँ कि बरेली में ऐसे अच्छे कार्यक्रमों की आवश्यकता है जो निरंतर बने रहें।
ये जॉली साहब जो लगवाते हैं, ये इतनी अच्छी प्रदर्शनी है जिसका कोई जवाब नहीं। मैंने बताया राजभवन में लगती है या राष्ट्रपति भवन में लगती है और या जीआरएम में लगती है, मैंने कहीं और नहीं देखी इतनी अच्छी। हो सकता है लगती हो, मतलब मैंने नहीं देखी। और मैं इसके लिए बहुत बहुत बधाई देता हूँ। जिन लोगों को फूलों का शौक़ होता है, जो फूल का आनंद लेते हैं, वो इंतज़ार करते हैं कि जाड़ा शुरू हो गया, अब कब जीआरएम में ऐसी प्रदर्शनी लगे।
नहीं, ये जो फ्लावर शो है, I think it is a very long awaited show for all the Bareilly वासियों के लिए और बहुत ही सुंदर सजावट भी रहती है, फूलों की क्वालिटी भी इस बार बहुत ही अच्छी थी। हम लोगों ने जो जज किया था, हम लोग के लिए मतलब बहुत ही मुश्किल काम हो गया था कि किस फूल को चुने और किसको छोड़ें। बहुत ही।
देखिए, ये बड़ा प्रसन्नता का विषय है कि पिछले 24 सालों से, ये 24वां वर्ष है जब हम गुलदाउदी प्रदर्शनी कर रहे हैं जीआरएम स्कूल में, और अपने पिताजी की पुण्य स्मृति में ये हम हर साल आयोजन करते हैं। और मैं ये कहना चाहूँगा यहाँ पे कि बरेली के पुष्प प्रेमियों का बहुत प्रेम मिला है। यहाँ पे जो इंस्टीट्यूशंस हैं, IVRI है, कैंट बोर्ड है, SRMS है, KCMT है, गंगाशील है, इनके जो ओनर्स हैं, इनके जो चेयरमैन डायरेक्टर्स हैं, उन्होंने बहुत आशीर्वाद दिया इस शो को। और जो आप देख रहे हैं यहाँ पे बहुत ही हाई क्वालिटी पॉट्स हैं। और इस बात को मैं यहाँ जिक्र ज़रूर करना चाहूँगा कि 2020 में जब कोविड हुआ था तब भी ये प्रदर्शनी चलती है, और वो पुष्प प्रेमियों का प्यार था जिनके इतने फ़ोन आए कि भाई प्रदर्शनी को चलना चाहिए, इतने ख़राब माहौल के बाद हम निकल के आ रहे हैं तो कुछ ताजगी महसूस हो। और मुझे इस बात की खुशी है कि जीआरएम उत्तर प्रदेश का पहला ऐसा विद्यालय है जहाँ पे ये प्रदर्शनी जो है हर साल आयोजित होती है।
शहर की जनता के लिए क्या संदेश देना चाहते हैं?
देखिए, जनता के लिए यही संदेश है कि बिना पर्यावरण की रक्षा करे सर्वाइवल नहीं है हमारा। और हमने कोविड में खूब देख लिया कि किस तरह से ऑक्सीजन सिलेंडर के लिए लोग भागे हैं, तो हमें पर्यावरण की रक्षा करना चाहिए। चाहे आपके पास 100 गज का मकान हो, उसमें 2 गमले लगाएं, पर लगाएं जरूर। और इसमें सब बरेली के हैं, शाहजहाँपुर के हैं, पीलीभीत के भी कुछ एंट्रीज आई हैं और इंस्टीट्यूशंस का बड़ा योगदान है।
कहाँ कहाँ से लोगों ने भाग लिया है?
और कुछ तो हमारे पास जैसे हरीश भल्ला जी हैं, वो 24 साल से लगातार जो है अपनी एंट्रीज, प्राइवेट एंट्रीज यहाँ पे भेज रहे हैं।
तो अभी तक आप मंडल स्तर का ये कार्य कर रहे हैं, क्या यूपी लेवल पे भी जाने की सोचा है क्या?
नहीं साहब, हम बरेली में ही ठीक हैं, क्योंकि विद्यालय में पढ़ाई का काम है, उसके बाद बच्चों में हमारे पर्यावरण के कैसे संस्कार आए, ये भी इस प्रदर्शनी से हम एक संदेश देना चाहते हैं अपने बच्चों में, क्योंकि बच्चे यहाँ से इतने निकलते हैं, रोज़ जाते हैं, इंटरवल में भी आते हैं, छुट्टी में भी आते हैं, सुबह भी आते हैं, और एक बच्चा भी ऐसा नहीं है जो कि पत्ती भी तोड़ता है। ये भी एक बहुत बड़ा पर्यावरण के प्रति संदेश है हमारे स्कूल का।
शुक्रिया।